हलो दोस्तो दोस्तो यहनी शिर्केर में आपका बहुत बहुत सवगत हैं दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं हिमलाय तरिकाटू के बारे में दोस्तों त्रिकाटू आईरबेद की बहुत ही पुरानी ओशोधी है जो की मुखो रूप से तीन चीजों को मिला कर बनाया जाती है तीनों चीजे तासिर में थोड़ी गरम है इसलिए उन्हें ठंडी तासिर वाले लोग ही इस्तिमाल करें तो ज्यादा फाइदा होगा दोस्तों अब हम बात करते हैं कि उसके फाइदा क्या है त्रिकाटू चूरना और टेबलेट के रूप में भी उपलाब्द है अगर हिमलाय त्रिकाटू की बात करें तो ये टेबलेट और सिरप के रूप में मिल जाएगा ये आपकी इम्मिनिटी को बढ़ाता है पाचून के लिए अच्छी करता है और इसकी तासिर गरम है इसलिए आपको नजला आजुखाम को भी ठीक करने में फाइदा देता है तो दोस्तों चलिए जानते हैं हिमलाय त्रिकाटू के कुछ फाइदों के बारे में दोस्तों जैसे कि मैंने सुरू में बताया हिमलाय त्रिकाटू के मुखो फाइदा पेट के लिए है ये आपका पाचून क्रिया ठीक करता है आज कल अपने सुना होगा कि आपको बाई हो गया है कुछ चीजों की वजह से बाई हो जाते हैं जैसे कि हमें उल्टी जैसा मन होने लगता है तो उन्हीं चीजों को ठीक करने के लिए आप हिमलाय त्रिकाटू का सेवन कर शकते हैं दोस्तो इसमें एंटि वाइरल प्रपार्टीज पाए जाते हैं जो की वाइरल इन्फेक्शन को दूर करते हैं अगर आपको नजला अजुकाम हो जाता है अखासी हो जाती है तो उससे ठीक करने में मदद करता है दोस्तो उल्टी वगरा अगर लग जाए जैसा मैंने शुरू में बताया कि बाई की वजह से उल्टी जैसा मन होने लगता है तो उल्टी को रोकने के लिए भी फाइदा देता है दोस्तो हिमलाय त्रिकाटी इम्मिनिटी को बढ़ाने के लिए भी फाइदे मन्त माना जाता है इसमें सभी चीजे गरम डाली गई है जो की गड़े में डाली जाती है इसलिए आपकी इम्मिनिटी भी बढ़ाता है दोस्तो अगर आप सुगर के पैसेंड है तो सुगर में भी इससे इस्तिमाल कर सकते हैं एक गलाइसेमिक इंडेक्स को कम करता है याने की रख्तों में गलोकोज की मात्रा को कम करता है दोस्तो अगर आपको भूक नहीं लगती पाचुन क्रिया बहुत ही धीमी है तो पाचुन क्रिया तेज करने के लिए भी और भूक को बढ़ाने के लिए भी आप इसका सेबन कर सकते हैं दोस्तो हिमलाय तरिकाटु टैबले पाचुन तंत्र को संद करता है और पेट की सूजन और डकार से भी राहात दिलाता है दोस्तो हिमलाय त्रिकाटू ओजोन घटाने में भी फाइदे मत देता है अगर आपका ओजोन ज्यादा है तो हो सकता है कि पाचुन के रिया अच्छी ना होने की वज़ा से ओजोन बढ़ रहा हो तो ओजोन कम करने में भी ये फाइदा देता है दोस्तो हिमलाय त्रिकाटू कोलेस्टरल को नियोंतरित करने में भी फाइदा करता है अगर आपका कोलेस्टरल बड़ा हुआ है तो उससे ठीक करने में मदद करेगा दोस्तो हिमलाय त्रिकाटू में ये उनों शम्मोंधित गुन भी पाए जाते हैं तो अगर आपका यरुज और शुक्रानु कम है तो उन्हें बढ़ाने के लिए भी इसका इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तो इस बर हम जानते हैं हिमलाय त्रिकाटू का सेवन कैसे करें दोस्तो हिमलाय त्रिकाटू टेबलेट और सिराप के रूप में उपलाब्ध है अगर आप टेबलेट लेते हैं तो एक से दो गोलिया दिन में दो बार लेने की सलाह दी जाती है अगर आपको जियादा समुसा है तो आप किसी आयरुवेतिक चिगिस्सा की सलाह से भी ले सकते हैं हिमलाय त्रिकाटू की कीमत दोस्तो हिमलाई तरिकाटू टेबलेट की सैट गोलियां की डिब भी 165 की आती है और वही अगर आप हिमलाई तरिकाटू सिराप लेना चाहते हैं तो ए 200 ml 200 का मिल जाएगा खरिदने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंख है उहां से भी आप खरिद सकते हैं दोस्तो लास्ट में हम जानते हैं हिमलाई तरिकाटू लेने की सब्धानिया दोस्तो योदि आप गरोबुर्ती आ इस्तन्नोपन कराने वाले मोहिला है तो उपयोग करने से पहले चिगिस्था की सलह जरूर ले कभी भी किसी भी दवा को अबाट डोज ना करें जितनी सलह दी गई है उतने ही लेनी चाहिए अगर आपका जियादा समस्था है तो आप किसी चिगिस्था की सलह से ही इस्तिमाल करें दोस्तों अगर आपको इस दावा से किसी भी तरह की प्रेशानी होती है आप फिर कोई एलर्जी होती है तो उसी समय उसका सेबन बंद कर दे हीवलाई तरिकाटू इस्तिमाल करने से पहले लेबल को ध्यान से पड़े तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक आओ दोस्तों के साथ और सौ फेसबुक पर सेयर जरूर करें इसे ही लाइफ स्टैल सेस्त और संदस्ट जूड़े वीडियो प